अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हमारा आज का जो टॉपिक है वो है MEDICO LEGAL AUTOPSY। आज के इस लेक्चर के अंदर हम जो है MEDICO LEGAL AUTOPSY के पर्सपेक्टिव को देखेंगे कि ये MEDICO LEGAL AUTOPSY क्या है और इसके मेन ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं और इसकी क्या कनेक्टिविटी है लॉ के साथ। सबसे पहले अगर हम इसकी डेफिनेशन ड्रा करें कि इसकी मीनिंग या डेफिनेशन क्या है, तो ये जो आपका MEDICO LEGAL AUTOPSY है, ये वर्ड जो ऑटोप्सी है ये टू डिफरेंट वर्ड से मिला है। ऑटोप्सी एक वर्ड से मिला है, ऑटस और ऑपिस मीन्स सेल्फ व्यू। ऑटोप्सी कहाँ से मिला है? ऑटस, और दूसरा जो वर्ड है इसका वो है ऑपिस। इसका मतलब है सेल्फ और इसका मतलब है व्यू। और जो ये ऑटोप्सी है इसको हम जो है निक्रोप्सी भी कह सकते हैं। The MEDICO LEGAL AUTOPSY, medico legal जो ऑटोप्सी है इसका सेकंड नेम क्या है? न्यूरोप्सी, नियोप्सी, निक्रोप्सी, जो भी है निक्रोप्सी, ठीक है। और इसी के साथ साथ अगर इसकी डेफिनेशन ड्रा की जाए तो इसकी जो डेफिनेशन है वो है पोस्ट आफ्टर मॉर्टम डेथ। ये कब होती है? ये होती है post after mortem. Post after, post का मतलब क्या है? आफ्टर। मॉर्टम का मतलब क्या है? मॉर्टम का मतलब है डेथ। कि डेथ काज होने के बाद, डेथ काज होने के बाद जो कोई भी किसी भी बॉडी की चीरा फाड़ी की जाती है। अब चीरा फाड़ी क्यों की जाती है और बॉडी को क्यों जो है ओपन किया जाता है, इसका ऑब्जेक्ट क्या है? इसका अगर हम ऑब्जेक्ट की बात करें कि ऑटोप्सी क्यों की जाती है, किसी का, किसी भी बॉडी का पोस्टमार्टम क्यों किया जाता है। अब देखिए, ये जो वर्ड आपने अक्सर सुना है, आपने ऑटोप्सी का वर्ड नहीं सुना होगा, आपने जो वर्ड सुना होगा वो पोस्टमार्टम का सुना होगा। तो पोस्टमार्टम और ऑटोप्सी सेम ही है क्योंकि इनका ऑब्जेक्ट सेम है। जो आपका, अगर हम इसके ऑब्जेक्ट की बात करें, that what's an object of postmortem और ऑटोप्सी, तो इसका जो मेन ऑब्जेक्ट है वो है to determine the cause of death, to determine cause of death, या सेकंड इसका जो है वो है to identify any person, to for identification, to identify any person.
अब मिसाल के तौर पे जैसे कि कोई भी शख्स अगर प्लेन में प्लेन क्रैश हो जाता है, अब प्लेन क्रैश होने के बाद अगर उस शख्स की हड्डियाँ मिलती हैं या उस शख्स की जो है कपड़े मिलते हैं, तो उनसे ये आइडेंटिफाई किया जा सकता है उसके डीएनए के साथ जो है उसको कनेक्ट करके कि आइदर ये जो है कपड़े इसके हैं या नहीं है, ये बोन्स जो है इसकी है या नहीं है, ठीक है। उसके बाद क्या है, उसके बाद है to determine the cause of death whether natural और अननेचुरल। कॉज ऑफ डेथ किस लिए, ताकि ये जान सकें कि जो डेथ हुई है वो नेचुरल है या फिर अननेचुरल है। अब अननेचुरल, अब अननेचुरल होगी तो क्या होगा, देखें मिसाल के तौर पर कभी-कभी ऐसा भी होता है कि कोई शख्स उसको जान से मार के उसको पॉइजन दे के और क्या करते हैं उसको जो है कन्वर्ट कर देते हैं नेचुरल डेथ के अंदर, ठीक है। या फिर ऐसा भी होता है कि किसी शख्स को सांस फूलने की बीमारी है तो सांस बंद होने की वजह से उसकी मौत हो सकती है। कोई भी शख्स क्या करता है कि उसके मुंह पे जो है तकिया वगैरह रख के उसका सांस बंद करके उसको जान से फारिग कर देता है। तो अटॉप्सी पोस्टमार्टम का बेसिक जो ऑब्जेक्ट है वो क्या है, to determine the cause of death या फिर टू आइडेंटिफाई एनी पर्सन, या फिर है if unnatural whether suicide, homicide और एक्सीडेंट। अगर अननेचुरल है, अगर क्या है डेथ क्या है अननेचुरल है, तो फिर ये सुसाइड है, होमिसाइड है या फिर क्या है, या फिर आपका एक्सीडेंट है। अब ये सुसाइड होमिसाइड क्या है, suicide means self cut. Self cut अगर कोई भी शख्स खुद को जान, खुद को जान से मारने की कोशिश करे, अगर मैं क्या कर, अगर कोई भी शख्स एक्स वाई जेड क्या करता है कि एक रूम के अंदर अपने आप को जान के, जान से मारने की कोशिश करता है, उसको सुसाइड कहा जाता है। सुसाइड जो वर्ड है ये कहाँ से निकला है, सेल्फ कट। होमिसाइड मतलब किसी और को जान से मारना। सुसाइड के अंदर क्या होता है कि जब एक शख्स खुद को मारने की कोशिश करता है तो वो एक ही बार करता है, वो ऐसा प्लान करता है कि एक ही बार में वो मर जाए। होमिसाइड में क्या होता है, अगर किसी शख्स को किसी और को मारना हो तो वो एक बार नहीं मारेगा बल्कि बार बार मारने तब तक मारता रहेगा जब तक कि वो शख्स मर नहीं जाए। एक्सीडेंट, जाहिर सी बात है कभी-कभी ऐसा होता है कि होता एक्सीडेंट है और उसको ऐसा दिखाया, प्रिटेंड ऐसा किया जाता है कि ये एक्सीडेंट नहीं है, ये नेचुरल डेथ काज हुई है, ठीक है। उसके बाद जो एक और इसका ऑब्जेक्ट है वो क्या है, to identify the weapon, person और poison reasonable for death. To identify weapon, poison for causing the death, for causing death, कि जिस वजह से उसकी मौत हुई वो पॉइजन कौन सा पॉइजन था, वो वेपन जो यूज़ हुआ वो वेपन कौन सा वेपन यूज़ हुआ। अब यहाँ पर एक और भी इसका ऑब्जेक्ट है वो है to to estimate the approximate time since death. To identify Approximate time since death, कि इस मुर्दा की जब मौत हुई, इस शख्स की जब मौत हुई तब से लेके अब तक कितना टाइम गुजर चुका है। आपने अक्सर देखा होगा कि जो फॉरेंसिक रिपोर्ट्स होती हैं उनके अंदर ये मेंशन होता है कि अप्रॉक्सीमेटली 70 से 72 आवर्स बिफोर इसकी मौत हुई है। या फिर अप्रॉक्सीमेटली का वर्ड यूज़ क्यों होता है कि तकरीबन तकरीबन इसकी जो मौत हुई है वो 70 से 74 घंटों के दरमियान में हुई है, ठीक है। उसके बाद अगर इसका कोई और देखा जाए तो वो है to restore the body to the best possible cosmetic appearance before cosmetic appearance. अब ये कॉस्मेटिक अपीयरेंस क्या है, इसका जो एक और ऑब्जेक्ट है कॉस्मेटिक अपीयरेंस का मतलब कि मुर्दे का मेकअप शेकअप करना। अब आप कह रहे होंगे कि मुर्दे का मेकअप शेकअप किस वजह से? अक्सर ऐसा होता है कि कुछ बॉडीज़ ऐसी होती हैं जो बहुत ही फट जाती हैं। फटने से मुराद ज़ाहिर सी बात है अगर कोई शख्स सातवीं फ्लोर से अगर गिरेगा तो हो सकता है कि उसके जो वेंस हैं, उसकी जो आर्टरीज़ हैं वो बाहर निकल आ गई हों, उसका हार्ट जो है उसका सारा रेस्पिरेटरी सिस्टम बाहर निकल के आ चुका हो। या फिर हो सकता है कि अगर कोई प्लेन क्रैश हुआ तो प्लेन क्रैश होने की वजह से उसकी जो बॉडी है, उसकी बॉडी इस कंडीशन में भी नहीं है कि उसका जो ब्रेन है वो पूरा का पूरा ब्रेन खुल चुका है। या कोई भी शख्स, आपने अक्सर रोड एक्सीडेंट्स देखे होंगे कि इतने ख़तरनाक किस्म के एक्सीडेंट्स होते हैं कि जहाँ पर उस उनकी जो बॉडीज़ हैं उनकी बॉडीज़ बिल्कुल पिचक जाती हैं, बिल्कुल ही फ्लैट हो जाती हैं। तो उ-, उस कंडीशन में उनका कॉस्मेटिक अपीयरेंस करना, कॉस्मेटिक अपीयरेंस का मतलब ये कि अगर कोई टांके शांके लगाने हैं या फिर लेट सपोज के उनको इस कंडीशन में लेके आना, उनको इस तरीके से पैक करना कि वो जो बॉडी है एक, एक प्रॉपर वे के अंदर आ जाए और उनको अगर कोई एटलीस्ट देखना चाहे तो देख सके। इसके बाद है in case of multiple fragmented skeleton remains to determine if they are human और if human the probable cause of death, approximate time since death. यहाँ पर भी वही बात की जा रही है कि अप्रोक्सीमेट टाइम ऑफ डेथ कितना होगा। तो बेसिक ऑब्जेक्ट क्या है किसका, ऑटोप्सी का, वो है to determine the cause of death, to identify any person और identify any person in dead condition जब, जब उसकी शनाख्त ना हो पा रही हो, टू आइडेंटिफाई वेपन्स और पॉइजन्स फॉर काजिंग the death और to identify approximate time since death, और लास्ट में है आपका कॉस्मेटिक अपीयरेंस। उसके बाद अगर हम बात करें that the essentials कि वो कौन-कौन से इसेंशियल्स हैं, the essential requirements for the MEDICO LEGAL AUTOPSY are it should be performed by a registered medical practitioner having licence. कि जब भी आपकी MEDICO LEGAL AUTOPSY होगी तो MEDICO LEGAL AUTOPSY होगी एक पेटेंट डॉक्टर के साथ। वो डॉक्टर ऐसा हो जो कि रजिस्टर्ड हो, अनरजिस्टर्ड नर्सेज वगैरह कोई भी नहीं कर सकती। उसके बाद the examination should be made, should be meticulous and complete and one should routinely record all positive findings. के कोई भी शख्स अगर आपका ऑटोप्सी कर रहा है तो ऑटोप्सी करने से वो कंप्लीट डिटेल बायोडाटा बताएगा कि कब हुआ, कैसे हुआ, टाइम क्या था, और उसके बाद जो है ये इसका, इसको मारने का रीज़न तो खैर नहीं बता सकता, लेकिन इसको इसकी जो डेथ काज हुई वो किस वजह से हुई, ये सारी के सारे फाइंडिंग्स बताएगा। उसके बाद all information must be presented by the written records including relevant photographs, radiographs और स्केचेस और बॉडी डायग्राम्स। कह रहा है जब भी आपकी ये सारी की सारी फाइंडिंग्स होंगी, ये सारी की सारी बातें लिखी जाएंगी और रिटन फॉर्म में होंगी और साथ में उसकी पिक्चर्स होंगी उसकी बॉडी की और सारी रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन होंगी। उसके बाद trace evidentiary material when recorded should be properly documented and preserved, और उसके डॉक्यूमेंट को प्रिजर्व किया जाएगा ताकि फर्दर इंफॉर्मेशन कलेक्ट की जा सके। उसके बाद अगर हम बात करें कि अथोराइजेशन, कि इसकी अथोराइजेशन कहाँ से होती है, तो यहाँ पर ये कह रहा है authorization for the MEDICO LEGAL AUTOPSY is given by the coroner, police और मजिस्ट्रेट। या तो इसकी अथोराइजेशन पुलिस देती है या फिर आपका मजिस्ट्रेट देता है। अब वो मजिस्ट्रेट किस लिए देता है? ताकि उस केस को चल, सही तरीके से चला सके। उसके बाद कह रहा है कि when a dead body is sent for the autopsy it is always accompanied by the dead body challan. Dead body challan is inquest report और the first information report. जब भी कोई एफआईआर होगी तो मिसाल के तौर पे एक रूटीनली प्रोसीजर बताता हूँ कि अगर कोई भी शख्स मर गया, उस, उनके रिलेटिव्स कहते हैं कि ये शख्स तो सुसाइड कर ही नहीं सकता, ये अभी अभी तो हमारे साथ बिल्कुल अच्छे तरीके से बिहेव कर रहा था, ये सुसाइड एनी how कर ही नहीं सकता because कोई रीज़न ही नहीं है सुसाइड करने का। लेकिन सरकमटांसेस ऐसे दिख रहे हैं कि उसने क्या किया, उसने सुसाइड किया। अब वो कहते हैं कि हमें ऑटोप्सी करवानी है, हमें पोस्टमार्टम करवाना है इस बॉडी का। जब बॉडी का पोस्टमार्टम करवाया जाएगा तो बॉडी का पोस्टमार्टम करवाने के लिए बॉडी चली गई, एफआईआर दर्ज हो गई नामालूम अफराद के ख़िलाफ़ कि भाई हमें ऐसा गुमान है कि हमारे इस शख्स को, हमारे भाई को, हमारे वालिद साहब को या एक्सपायर्ड जो भी शख्स है, इसके, इसने सुसाइड नहीं किया, ये मर्डर है। तो जब बॉडी गई किसके लिए, बॉडी गई आपकी ऑटोप्सी के लिए, पोस्टमार्टम के लिए, और साथ में पुलिस ऑफिसर ने अपनी इन्वेस्टिगेशन करना शुरू कर दी। अब पुलिस वाले कुछ और बात कर रहे हैं कि पुलिस वाले कह रहे हैं कि नहीं भाई ये सुसाइड है, और डॉक्टर्स ये कह रहे हैं कि नहीं ये जो है मर्डर है। अब देखें दोनों बातें अपोजिट जा रही हैं। तो मजिस्ट्रेट क्या करेगा, मजिस्ट्रेट एफआईआर होने के बाद मजिस्ट्रेट ये देखेगा, दोनों, दोनों की फाइंडिंग्स चेक करेगा। वो मजिस्ट्रेट ये चेक करेगा कि इन दोनों ने जो भी इन्वेस्टिगेशन की है उनमें से इन्वेस्टिगेशन किसकी करेक्ट है किसकी करेक्ट नहीं है। अब यहाँ पर जो डॉक्टर की ओपिनियन है वो काउंट की जाएगी एज एन ओपिनियन। कौन सी ओपिनियन? Expert opinion. अब ये एक्सपर्ट ओपिनियन क्या है, ये हम प्रीवियसली क्यू एस ओ कानून शहादत ऑर्डर जो आपका एक प्रोसीजरल लॉ है उसके अंदर पढ़ के आ चुके हैं कि जो आपका एक्सपर्ट ओपिनियन है, ओपिनियन ऑफ एक्सपर्ट्स कब रेलेवेंट है, क्योंकि ये एक हेयरसे एविडेंस है। अब डॉक्टर ने उसको किसी भी शख्स को मारते हुए नहीं देखा, डॉक्टर ने ये भी नहीं देखा कि भाई इसकी जो मौत हुई है वो किस बुलेट से हुई है, किस गन से हुई है, किस पॉइजन से हुई है, डॉक्टर ने नहीं देखा। ना ही डॉक्टर ने ये देखा कि इसका मर्डर हुआ है, इसका एक्सीडेंट हुआ है या इसने सुसाइड किया है। फिर वो डॉक्टर कैसे बता रहा है? वो एक क्या है, एक्सपर्ट है उसकी नॉलेज में और उसको एक्सपीरियंस है। कुछ कुछ डॉक्टर्स ऐसे भी होते हैं जो बॉडी को देखकर ही बता देते हैं कि इस बॉडी को कितने, कितना टाइम हो गया मरे हुए, ठीक है। तो ये क्या है, ये एक एक्सपर्ट ओपिनियन है। तो यहाँ तक अगर किसी भी किस्म का कोई भी क्वेश्चन रेज होता है तो आप कर सकते हैं। Thank you, that's all.